जय हिंद साथियों। तो इंडियन आर्मी अग्निपथ भर्ती योजना के तहत फर्स्ट बैच का रिक्रूटमेंट प्रोसेस लगभग कंप्लीट होने वाला है, क्योंकि आपको पता होगा कि अभी जो भर्ती हो रही है इंडियन आर्मी में, जो भी रैली चल रही है वो अग्निपथ भर्ती योजना के तहत चल रही है और बहुत सारे एआरओ का समाप्त भी हो चुका है और बहुत सारे एआरओ का रैली अभी चल रहा है। किंतु फ्रेंड्स ये वैकेंसी जो कंप्लीट हो जाएगी इसके सिलेक्शन प्रोसेस में तो कुछ भी चेंजेस नहीं किया गया। आपको पता होगा सबसे पहले इसमें रैली कंडक्ट कराया गया, फिजिकल कराया गया, रनिंग कराया गया, उसके बाद इसका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, then आपका सीई एग्जाम अर्थात एग्जाम कंडक्ट होगा। किंतु इस बार जो न्यू वैकेंसी आएगी, ये वैकेंसी जब समाप्त हो जाएगी, अग्निपथ का सेकंड बैच जो आएगा उसमें आपको कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अभी हम इसके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर हैं इंडियन आर्मी के। उसके बाद हम यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देते हैं जो कि इंडियन आर्मी द्वारा शेयर किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Indian army and online exam conduct कराने वाली कंपनी ईडीसीआईएल द्वारा यहाँ पर कुछ समझौता किए गए हैं, कुछ हस्ताक्षर यहाँ पर किए गए हैं जिसमें इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में कुछ चेंजेस हो सकता है। यहाँ पर बताया गया है कि this automation will transfer the recruitment process. तो ये जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस में कुछ चेंजेस कर सकते हैं। सबसे पहले ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं और ये इंडियन आर्मी का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। इसका काम जो भी इंडियन आर्मी द्वारा पब्लिक न्यूज होता है उसे पब्लिश करना होता है। तो यहाँ पर ये हमें इन्फॉर्म करके बताते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इनके बीच ये समझौता हुआ है। तो फ्रेंड्स इस समझौते से क्या कुछ चेंजेस हो सकते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम बात करेंगे कि क्या इसमें सबसे पहले रिटर्न एग्जाम होगा, उसके बाद क्या जो फिजिकल होता था वो बंद हो जाएगा, क्या रैली कंडक्ट होने बंद हो जाएंगे और इसके एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा अगर ये ऑनलाइन एग्जाम कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि सभी अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट होगा, अर्थात क्या सबसे पहले एग्जाम होगा या फिर रैली होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स इनके द्वारा जो बताया गया है उसके अकॉर्डिंग इसमें सबसे पहले ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बताया गया है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो ऑनलाइन एग्जाम सबसे पहले कंडक्ट कराया जाएगा उसमें ऐसा नहीं है कि बहुत ही हार्ड एग्जाम कर देंगे, इनका एग्जाम नॉर्मल रहेगा, क्योंकि इंडियन आर्मी में जो फिजिकल होता है वो भी हार्ड होता है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट बुलाएंगे। क्योंकि आपको पता होगा कि अगर ये सबसे पहले फिजिकल कंडक्ट कराते हैं तो इन्हें जो रैली कंडक्ट कराना पड़ता था वो इंडियन आर्मी द्वारा ही कंडक्ट कराना पड़ता था, उन्हीं के एआरओ में कराना पड़ता था। तो इसलिए उन्हें जो है पूरे साल तक वही काम करना पड़ता था, क्योंकि नेक्स्ट रिक्रूटमेंट खत्म होते होते जो है वो नया रिक्रूटमेंट आ जाता था, तो इसलिए उन्हें जो है पूरा साल रैली ही कंडक्ट कराना पड़ता था। तो इसलिए शायद ये चेंजेस कर रहे हैं कि सबसे पहले कंपनी द्वारा ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, उसके बाद जो सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उन्हीं का फिजिकल कराया जाएगा, तो थोड़ा सा कैंडिडेट कम हो जाएंगे फिजिकल में, क्योंकि रिटन एग्जाम में भी बहुत सारे कैंडिडेट बाहर होते हैं, तो रिटन एग्जाम का लेवल ये अच्छा रखेंगे, उसके बाद फिजिकल जो है वो थोड़ा सा कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराने के पूरे चांसेस हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या रैली बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स रैली बंद नहीं होगी। यहाँ पर देखिए कुछ चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, किंतु रैली बंद नहीं होगी।
जैसे पहले आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, उसके बाद इन्हीं के एआरओ में ही बुलाकर आपकी फिजिकल कराए जाएंगे, आपका रनिंग कराया जाएगा। जिस तरीके से इंडियन एयरफोर्स में होता है, आपको पता होगा कि उसमें सबसे पहले रिटन एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है, उसके बाद जो है उन्हीं के सेंटर में बुलाकर उनका भी फिजिकल कंडक्ट करा लिया जाता है, उनकी भी रनिंग कंप्लीट करा ली जाती है। तो इसी तरीके से इंडियन आर्मी में भी प्रोसेस होने वाला है। तो हम बात करेंगे क्या रैली बंद हो जाएगी, तो रैली बंद नहीं होगी, पहले एग्जाम होगा, उसके बाद आपको जाकर रैली देना होगा। एग्जाम नॉर्मल ही रहेगा, जिस तरीके से पैटर्न होता है उसी पैटर्न पर एग्जाम रहेगा, किंतु इसमें अच्छा ये रहेगा कि सभी को एग्जाम देने का मौका मिलेगा। पहले क्या होता था कि जो फिजिकल निकाल पाएंगे उन्हीं को एग्जाम देने का मौका मिलता था, किंतु अब जो है वो जो एग्जाम निकाल लेंगे उन्हीं को फिजिकल देने का मौका मिलेगा। तो अब जस्ट उसका उल्टा हो चुका है। तो उसके बाद हम बात करेंगे कि एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर मैं सोल्जर जनरल ड्यूटी के एग्जाम पैटर्न के बारे में आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखें, सबसे पहले अभी तक जो सोल्जर जनरल ड्यूटी में एग्जाम होते थे उसमें टोटल यहाँ पर आपको 50 क्वेश्चन देखने को मिलते थे, टोटल 100 मार्क के होते थे। यहाँ पर देख सकते हैं जनरल नॉलेज के 15 क्वेश्चन आते थे, जनरल साइंस के 15 क्वेश्चन आते थे, मैथमेटिक्स के 15 क्वेश्चन आते थे एंड रीजनिंग के 5 क्वेश्चन आते थे। तो टोटल यहाँ पर आपको 50 क्वेश्चन देखने को मिलते थे, 100 मार्क होता था और 35 इसमें मिनिमम पासिंग मार्क होता था। किंतु फ्रेंड्स अब जब ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा, इसमें मेरिट बनेगी कि कितने कैंडिडेट को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, तो उसी बेस पर इसमें मेरिट बनेगी। तो जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उन्हें फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और फिजिकल के लिए बहुत ज़्यादा कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। अर्थात लगभग यहाँ पर हम बात करें तो 10 गुना कैंडिडेट भी फिजिकल के लिए बुला सकते हैं, क्योंकि फिजिकल जो रहेगा वो सेम हो सकता है, थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं, किंतु यहाँ पर 10 गुना तक इसमें फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे रिटन एग्जाम के बाद। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं सोल्जर क्लर्क की। तो सोल्जर क्लर्क में पार्ट फर्स्ट से टोटल 100 मार्क के होते थे, पार्ट सेकंड से भी टोटल 100 मार्क के होते थे। दो पार्ट का पेपर होता था, इसमें टोटल 25 क्वेश्चन आते थे, इसमें भी टोटल 25 क्वेश्चन आते थे। तो यहाँ पर देखिए पार्ट फर्स्ट में जो है वो जनरल नॉलेज आता था, जनरल साइंस आता था, मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर साइंस आता था। और पार्ट सेकंड में यहाँ पर आपको जो है वो इंग्लिश के होता था ट्वेंटी क्वेश्चन। तो जो सिलेबस आते थे वो तो सेम आएंगे, किंतु इनके मार्किंग सिस्टम में थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं। उसके बाद जो है इसके मार्क कम कर सकते हैं, जैसे पहले चार मार्क का एक क्वेश्चन हो गया तो एक मार्क का एक क्वेश्चन कर सकते हैं, तो ये चेंजेस हो सकते हैं, किंतु जो सिलेबस आपका आता था वो सेम रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यही कुछ चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, किंतु अभी इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ भी नहीं आया है, किंतु ये क्लियर है कि अगली बार जो है एग्जाम ऑनलाइन होगा, क्योंकि ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर बता दिया गया है। तो चलिए बाकी और कोई अपडेट आएगा तो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।